Welcome to my channel. मेरा नाम है मृदुला और आज का हमारा टॉपिक है टैबलेट coating, जिसमें हम देखेंगे टाइप्स ऑफ coating और किस तरह से coating की जाती है, उसका क्या प्रोसेस या मेथड होता है। तो टैबलेट coating जो है बेसिकली रेफर करता है कि जो भी टैबलेट कोर होता है उसके ऊपर शुगर या पॉलीमरिक कोट अप्लाई किया जाए, मतलब उसके ऊपर एक लेयर अप्लाई किया जाए जो उसकी तरह उसके लिए कोट का काम करे। ठीक है, तो जो सब्सटेंसेस आपको coating के लिए यूज़ होते हैं वो या तो सॉल्यूशन या तो फिर सस्पेंशन के फॉर्म में अप्लाई किए जाते हैं एक गिवन कंडीशन में, जिसमें कि वो व्हीकल जो है वो अच्छे से इवोपरेट होके एक लेयर फॉर्म कर सके। coating का मेन जो ऑब्जेक्टिव होता है कि किस लिए हम coating करते हैं, तो सबसे पहले टेस्ट, ओडोर और कलर को जो ड्रग का होता है उसको मास्क करने के लिए यूज़ किया जाता है कुछ ड्रग्स के केसेस में, या फिर जो ड्रग है उसको फिजिकल और केमिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए, टैबलेट के को बॉडी के अंदर जो उसका रिलीज़ होता है उसको कंट्रोल करने के लिए, या फिर बॉडी के अंदर जब वो स्टमक में टैबलेट जाता है तो वहाँ पे उससे हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, यानी कि एसिडिक एनवायरनमेंट होता है, तो वहाँ पे उस ड्रग को प्रोटेक्ट करने के लिए उस स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड से उसको एंटरिक coating की जाती है, जैसे कि वो स्टमक में ना आपको डिज़ोल्व होके वो जाके इंटेस्टाइन में अपना फंक्शन परफॉर्म करती है डिज़ोल्व करके। या तो फिर किसी दूसरे ड्रग को कभी-कभी इनकॉर्पोरेट करने के लिए भी coating यूज़ की जाती है, ताकि जो दो ड्रग अगर मिक्स करके हम एक टैबलेट बना रहे हैं तो हो सकता है उसमें केमिकल इनकम्पैटिबिलिटीज़ हो, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए पहले तो एक इंग्रेडिएंट से बना दिया जाता है और दूसरे इंग्रेडिएंट से उसके ऊपर coating कर दी जाती है। या तो फिर आपको जो भी ड्रग है या टैबलेट है उसके फार्मास्यूटिकल एलिगेंस को इम्प्रूव करने के लिए भी उसमें अच्छे कलर्स दिए जाते हैं या फिर प्रिंटिंग की जाती है जिससे कि वो अपीयरेंस में coating होती है वो कितने तरह की होती है। तो एक होती है शुगर coating, एक होती है फिल्म coating, एंटेरिक coating और कुछ मिसलेनियस coating भी होती है, जिसमें हम आ, कुछ कोटिंग्स के बारे में देखेंगे। सबसे पहले हम शुगर coating के बारे में देखते हैं। तो इसमें क्या है, जो टैबलेट है आ, उसके ऊपर एक शुगर लेयर की coating की जाती है। मतलब जैसे ये टैबलेट है तो इसके ऊपर जो है वो एक शुगर लेयर होगा जो कि कलर्ड भी हो सकता है या फिर अनकलर्ड भी हो सकता है। ये बेसिकली शुगर coating की जाती है कुछ बिटर टेस्ट के ड्रग्स होते हैं उसके आ, उसके टेस्ट को ढकने के लिए, मतलब मास्क करने के लिए, या फिर टैबलेट के अपीयरेंस को इन्हांस करने के लिए। शुगर coating जो है उसमें अगर जिस भी टैबलेट का किया जाता है तो उसमें कन्वेक्स सरफेस होना चाहिए, ठीक है, थिन राउंड एजेस होने चाहिए और साथ ही जो कोर्स है टैबलेट के वो आपको रेजिस्टेंट होने चाहिए ब्रेकेज, चिपिंग और एब्रेशन के लिए।
बेसिक शुगर coating प्रोसेस है, उसमें आपके बहुत सारे स्टेप्स स्टेप्स होते हैं, जिसमें कि फ्यू आवर्स से लेके फ्यू डेज़ भी लगते हैं, जो कि हैं सीलिंग, सब coating, सिरपिंग यानी स्मूथिंग, फिनिशिंग और पॉलिशिंग। तो सबसे पहले सीलिंग देखते हैं कि सीलिंग कैसे होती है। तो sealing basically landing process use किया जाता है, उस टाइम इसकी ज़रूरत पड़ती है सीलिंग की, क्योंकि वहाँ पे जो टैबलेट्स होते हैं उनमें जो ओवर वेटिंग पोर्शंस होते हैं उनको सील करने की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर स्प्रे प्रोसेस के थ्रू टैबलेट प्रिपेयर किया जा रहा है तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो पॉलीमर्स यूज़ किए जाते हैं सीलिंग के लिए वो आपके वाटर इनसॉल्युबल होने चाहिए, जैसे कि सिलाक, सेलुलोज, एसिड थैलेट, जीन एक्सेट्रा यूज़ किए जाते हैं। अब सीलिंग कैसे की जाती है, तो सबसे पहले टैबलेट्स को पैन में रख दिया जाता है और उनको 10 आरपीएम के स्पीड से फिर पैन को रोटेट किया जाता है। फिर, फिर उसमें सस्पेंड किया जाता है 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे, और जो जीन सॉल्यूशन है उसके थ्री एप्लीकेशंस दिए जाते हैं और हर एप्लीकेशन में 800 एम एल यूज़ किया जाता है जीन सॉल्यूशन का। और ये जो एप्लीकेशंस होते हैं, first application, second application, third application, उनके बीच में 15 टू 20 मिनट्स का इंटरवल होना चाहिए, ताकि फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद जब coating होती है तो टैबलेट्स थोड़े ड्राई हो सके, उसके बाद फिर सेकंड एप्लीकेशन, फिर टैबलेट थोड़े ड्राई हो और उसके बाद फिर थर्ड एप्लीकेशन की जाती है। टैल्क यूज़ किया जाता है अगर जो टैबलेट्स हैं वो जो पैन है उसके वॉल पे स्टिक हो जाए या फिर एक दूसरे से स्टिक हो जाए, तो उन केसेस में टैल्क भी यूज़ किया जाता है। सेकंड जो स्टेप है वो है सब coating. ये बेसिकली अप्लाई किया जाता है राउंड एजेस पे, जैसे कि ये टैबलेट है तो इसके ये जो कहलाते हैं एजेस कहलाते हैं, तो इस राउंड एजेस पे ताकि कि जो टैबलेट का साइज़ है वो बिल्ड किया जा सके। और सब coating की वजह से जो भी टैबलेट होते हैं उनका वेट लगभग 50 टू 100 परसेंट इंक्रीज़ हो जाता है। और सब coating करने के बेसिकली दो मेथड्स हैं। सबसे पहले तो स्टिकी बाइंडर सॉल्यूशंस जो है वो अल्टरनेटली अप्लाई किया जाता है डस्टिंग के साथ, मतलब जो सब coating पाउडर होते हैं उनके डस्ट के साथ, यानी कि पहले तो स्टिकी बाइंडर सॉल्यूशन, फिर जो है सब coating पाउडर, फिर स्टिकी बाइंडर, तो इस तरह से अल्टरनेट एप्लीकेशंस होता है जब, और उसके बाद उनको ड्राई कर लिया जाता है। ये जो स्टेप है तब तक कंटिन्यू करते हैं, मतलब अल्टरनेट एप्लीकेशन तब तक कंटिन्यू रहता है जब तक कि जो एजेस होते हैं उनमें डिज़ायर्ड थिकनेस जो है वो अचीव नहीं हो जाती और वो टोटली कवर नहीं हो जाते हैं। डस्टिंग पाउडर्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि कैल्शियम कार्बोनेट, टाइटेनियम डाइऑक्साइड या पाउडर्ड सुक्रोज। सेकेंड मेथड जो है वो स्प्रे मेथड के थ्रू यूज़ किया जा सकता है, जिसमें कि सब coating सस्पेंशन, जिसमें कि बाइंडर और इनसॉल्युबल पाउडर दोनों होते हैं, उनको स्प्रे किया जाता है टैबलेट बेड के ऊपर, यानी टैबलेट के ऊपर, जो कि टैबलेट हम पैन में रखा होता है। मेथड की बात करें तो सबसे पहले कि हीट को टर्न किया जाता है, मतलब टर्न ऑन किया जाता है, हीटिंग की जाती है, उसके बाद उसमें जो इनलेट एयर है उसको ऑफ कर दिया जाता है। फिर पैन को 10 आरपीएम के स्पीड पे रोटेट किया जाता है और जो भी सब coating सस्पेंशन है उसके three to nine coats apply किए जाते हैं। One point five litre of warm gelatin acacia solution जो है उससे फ़र्स्ट coating की जाती है, फिर उसके अमाउंट को धीरे धीरे रिड्यूस करते जाते हैं ताकि करेक्ट थिकनेस मिल सके। और लगभग ट्वेंटी मिनट्स जो है उन, उसका गैप होना चाहिए ताकि जो कोट्स अप्लाई हो रहे हैं, मतलब जो एप्लीकेशंस हो रहे हैं three to nine coats apply करने के लिए, उसके बीच में सफिशिएंट टाइम मिले कि टैबलेट्स की जो coating है वो ड्राई हो सके। डस्ट जो है सब coating पाउडर के साथ फिर उसकी डस्टिंग की जाती है अगर टैकिनेस डेवलप होता है तो। और आ, सबसे लास्ट कोट के बाद जो है पैन को धीरे धीरे घुमाया जाता है at least two to four hours के लिए ताकि कंप्लीट ड्राइनेस मिल सके। तो नेक्स्ट स्टेप है वो है सिरप coating यानी कि स्मूथिंग और कलर। तो ये स्टेप बेसिकली किया जाता है कि जो सब coating स्टेप के टाइम पे अगर टैबलेट में कोई इनपरफेक्शन हो तो उसको फिल करने के लिए या कवर करने के लिए और टैबलेट को जो भी कलर इम्पार्ट करना है उसको देने के लिए ये स्टेप किया जाता है। फर्स्ट सिरप कोट में जो है कुछ सस्पेंडेड पाउडर्स होते हैं जिनको कि ग्रॉसिंग सरफेस कहते हैं, ठीक। डाइल्यूट कलरेंट यू जो है वो ऐड किए जाते हैं इस फेज़ में जिससे कि एक टिंटेड बेस मिल सके जो कि बाद में आपको टैबलेट को यूनिफॉर्म कलरिंग में हेल्प कर सके। अगर कोई कलर ऐड ऐड नहीं होता है तब जब तक कि टैबलेट जो है वो स्मूथ ना हो गए हों, ठीक है। मेथड की बात करें तो इसमें थ्री फेजेस होते हैं। सबसे पहला है ग्रॉसिंग सिरप, एक ये एक सिरप सॉल्यूशन होता है जिसमें सब coating पाउडर डिस्पोज्ड होता है। सेकंड है हैवी सिरप, थर्ड है रेगुलर सिरप। तो स्टेप बाय स्टेप इन तीनों को अप्लाई किया जाता है। तो सबसे पहले जो पैन है उसमें अगर किसी तरह का डस्ट है तो उसको रिमूव कर लिया जाता है स्टार्ट करने से पहले। उसके बाद जो एग्जॉस्ट आउटलेट एयर होता है उसको टर्न ऑन कर देते हैं और इनलेट एयर का टेम्परेचर सेट कर लेते हैं ताकि एक एग्जॉस्ट टेम्परेचर मिल सके 45 टू 48 डिग्री सेल्सियस का। उसके बाद पैन स्पीड को 12 आरपीएम सेट कर देते हैं और जो भी coating है उसके 5 टू 15 कोट्स जो ग्रॉसिंग सिरप है उसके अप्लाई किए जाते हैं पूरे इंटायर बेड पे, ठीक है। उसके बाद फिर हैवी कलर्ड सिरप अप्लाई किया जाता है उसी तरह जब जब तक कि स्पेसिफिक वॉल्यूम जो है वो न मिल जाए। फिर हीट को टर्न ऑफ मतलब टर्न ऑफ किया कर दिया जाता है और जो इनलेट और एग्जॉस्ट एयर होते हैं उनको रिड्यूस कर दिया जाता है। उसके बाद जो रेगुलर कलर सिरप है उसके सर्वल कोर्स जो है वो अप्लाई किए जाते हैं जिससे कि एक फाइनल स्मूथनेस, साइज और कलर डेवलपमेंट हो सके। नेक्स्ट स्टेप है पॉलिशिंग। इससे जो जो टैबलेट है उसमें जो लस्टर आ सके उसके लिए किया जाता है और ये जो है।
इसमें जो स्टैंडर्ड coating पैन होते हैं उसमें किया जाता है या फिर कैनवस लाइन पॉलिशिंग पैन्स होते हैं, उनमें किया जाता है और पाउडर्ड वैक्स जो कि बीज वैक्स या कानवा वैक्स हो सकता है या फिर वार्म सॉल्यूशन हो सकते हैं इन वैक्सेस के नेप्था के या फिर अदर सुटेबल वॉलेटाइल सॉल्वेंट्स के उसको अप्लाई किया जाता है और फाइनली जो टैबलेट है उसको जो रिक्वायर्ड लस्टर होता है वो मिल जाता है। तो प्रोसेस देखते हैं। तो सबसे पहले जो है एयर सप्लाई करते हैं, एग्जॉस्ट एयर और हीट को है वो टर्न ऑफ कर देते हैं। पैन के स्पीड को 12 आरपीएम सेट करते हैं और उसके बाद ये जो वार्म पॉलिशिंग सॉल्यूशन होते हैं उसके three to four coat supply करते हैं और हर एप्लीकेशन में लगभग 300 हंड्रेड वार्म पॉलिशिंग सॉल्यूशन जो है वो यूज़ किया जाता है। उसके बाद जो है वो सॉल्वेंट को इवोपरेट होने दिया जाता है कम्प्लीटली ताकि वो अच्छे से एप्लीकेशन हो सके, ठीक है। अब है फिल्म coating. फिल्म coating में बेसिकली जो है वो जो टैबलेट कोर होते हैं उसके ऊपर पॉलीमर की एक थिन फिल्म का फॉर्मेशन किया जाता है, तो वो आपकी फिल्म coating कहलाती है। इसमें जो पॉलीमर होते हैं वो आपको ईजिली कुछ सॉल्वेंट्स में ईजिली सॉल्युबलाइज्ड हो जाते हैं, मतलब घुल जाते हैं और फिर उसमें कुछ और एडिटिव्स ऐड किए जाते हैं और जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन होता है उसको रोटेटेड टैबलेट बेड के ऊपर अच्छे से स्प्रे कर दिया जाता है। फिल्म coating के कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं। इसमें जो है कि टैबलेट, जैसे हमने शुगर coating में देखा कि वो वेट को इंक्रीज़ कर रहा है, लेकिन इसमें मिनिमम वेट गेन होता है, लगभग टू टू थ्री परसेंट जो टैबलेट का वेट है उतना ही इसमें इंक्रीज़ होगा और ये बहुत कम अफेक्ट करता है टैबलेट डिसइंटीग्रेशन को, यानी कि जो टैबलेट बॉडी के अंदर जाके ब्रेक हो रहा है उसको ये कम अफेक्ट करता है और ये जो कोर का ओरिजिनल शेप है उसको मेंटेन करता है और एम्बॉसिंग यानी कि उसके ऊपर जो छाप होती है उसको अलाउ करता है। और बेसिकली ये जो है फिल्म coating जो है वो दो मेथड से की जा सकती है, पैन पोर मेथड और पैन स्प्रे मेथड। लेकिन नॉर्मली स्प्रे प्रोसेस जो है वो एम्प्लॉय यूज़ किया जाता है फिल्म coating करने के लिए टैबलेट्स के ऊपर। तो सबसे पहले देखते हैं pan pour method. Coating solution जो है वो टैबलेट कोर्स के ऊपर डाल दी जाती है और फिर उसमें फिल्म का फॉर्मेशन होता है। इसमें जो ऑपरेटर है वो डिसाइड करता है कि कितनी क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूशन ऐड करनी है, कौन सा मेथड यूज़ करना है, किस रेट से पोरिंग करनी है और कब जो है वो एयर के थ्रू टैबलेट्स को ड्राई करना है और कितने लॉन्ग और कितना फास्ट रोटेट करना है जो भी पैन है उसको, वो सारी चीज़ें वो ऑपरेटर पर डिपेंडेंट होती है और इसीलिए इसके लिए स्किल ऑपरेटर की ज़रूरत पड़ती है। जो टैबलेट कोट होते हैं इस मेथड से उसमें अल्टरनेट सॉल्यूशन का एप्लीकेशन होता है। तो बेसिकली पैन पोर मेथड के यही आपके डिसएडवांटेज हो जाएंगे कि ये काफ़ी स्लो प्रोसेस होता है और इसमें बेसिकली जो भी आपका ऑपरेटर है उसके स्किल और टेक्निक पे डिपेंड करता है कि जो भी टैबलेट है वो हमको अच्छा एक्सेप्टेबल प्रोडक्ट मिल रहा है या नहीं। और जो टैबलेट कोट होते हैं इस मेथड से, उसमें लगभग एडिशनल ड्राइंग स्टेप की ज़रूरत पड़ती है। पैन स्प्रे मेथड जो है वो ऑटोमेटेड कंट्रोल जो है वो अलाउ करता है, यानी कि इसमें लिक्विड्स या सस्पेंशन जो भी फ़िल्म coating के लिए अप्लाई किया जा रहा है, वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल्ड होता है और इसमें ये एक कंटिन्यूस बैंड प्रोवाइड करता है टैबलेट बेड सरफेस के ऊपर और ब्रॉड फ्लैट स्प्रे पैटर्न जो है नॉर्मली चूज़ किए जाते हैं और जो नोज़ल स्प्रे सिस्टम होता है जिससे कि स्प्रेइंग हो रही होती है सस्पेंशन की, उसका सिलेक्शन बहुत ज़रूरी होना चाहिए और कुछ ऐसा होना चाहिए कि उसकी विथ ऐसी होनी चाहिए कि पूरे टैबलेट बेड को कवर कर सके और वन टू फाइव नोज़ल्स जो है वो हर पैन सिस्टम में लगाए जाते हैं ताकि अच्छे यूनिफॉर्म स्प्रेइंग हो सके। नेक्स्ट है, हमने पढ़ लिया कि शुगर coating, फ़िल्म coating, अब थर्ड है एंट्रिक coating. एंट्रिक coating में बेसिकली एक पॉलीमर बैरियर जो है वो अप्लाई किया जाता है ओरल मेडिकेशंस के ऊपर, यानी कि जो टैबलेट्स हैं उनके ऊपर एक पॉलीमर बैरियर होता है, पॉलीमर का कोट होता है, जिससे कि वो गैस्ट्रिक एनवायरनमेंट यानी कि स्टमक में जाके वो डिज़ोल्व या डिसइंटीग्रेट नहीं होते हैं। एंट्री coating की जाती है कि ताकि जो एसिड लेबाइल यानी कि एसिड से जो ड्रग्स जो है वो ईजिली डिज़ोल्व या डिसइंटीग्रेट होते हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे कि कुछ एंजाइम और कुछ ड्रग्स होते हैं उनके लिए है। इसमें गैस्ट्रिक डिस्ट्रेस को प्रिवेंट करने के लिए या नोजिया को, जैसे कि क्या होता है कि जब भी ड्रग अगर स्टमक में जाके डिसइंटीग्रेट होता है तो किसी किसी पर्सन को उससे थोड़ी सी अफेक्ट हो जाते हैं या फिर उन्हें नोजियाटिक फीलिंग होती है। चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए, जैसे कि सोडियम सैलिसिलेट अगर कोई पर्सन लेता है तो उसे गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट हो सकता है। इसमें जो भी ड्रग्स हैं उसकी एक लोकल अगर एक्शन है, मतलब स्पेसिफिक पार्ट पे उसको फंक्शन करना है तो उस केस में भी एंट्रिक coating की जाती है। जैसे जब इंटेस्टिनल एंटीसेप्टिक दिया जाता है तो वो जाके इंटेस्टाइन में फंक्शन कर रहा है, तो इसीलिए वो जाके इंटेस्टाइन में ही डिसइंटीग्रेट या डिजॉल्व हो ताकि प्रॉपर इफेक्ट प्रोड्यूस कर सके। इसमें जो ऑप्टिमली एब्जॉर्ब ड्रग्स होते हैं इंटेस्टाइन के लिए, उनको डिलीवर करने के लिए ताकि वो अपने प्राइमरी एब्जॉर्प्शन साइट में ही जाके कंसनट्रेटेड फॉर्म में रिलीज़ हो सकें, ठीक है। या फिर जो डिलेड रिलीज़ कंपोनेंट होते हैं, मतलब जैसे कि धीरे धीरे डिजॉल्व होके वो अपना धीरे धीरे इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, उन ड्रग्स के लिए भी एंट्रिक coating की ज़रूरत पड़ती है। अब है fourth specialised coating. Specialised coating के अंदर बहुत सारे coating है, जैसे कि कंप्रेशन coating. कंप्रेशन coating के लिए स्पेशलाइज्ड टैबलेट मशीन की ज़रूरत पड़ती है और ये उन केसेस में यूज़ किया जाता है जहाँ पे टैबलेट कोट जो है वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स को टॉलरेट नहीं कर सकते या फिर वाटर को टॉलरेट नहीं कर सकते, फिर भी उनको टेस्ट उनके टेस्ट को मास्क करने के लिए coating की ज़रूरत पड़ती है या फिर उस प्रोडक्ट को सस्टेन रिलीज़ हो यानी धीरे धीरे रिलीज़ हो या फिर एंट्रिक प्रॉपर्टीज़ की वजह से उसकी coating की ज़रूरत पड़ती है।
इनकम्पैटिबल इंग्रेडिएंट्स जो है वो कन्वीनियंटली इस प्रोसेस से सेपरेट किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोस्टैटिक coating. तो ये एक एफिशिएंट मेथड है कंडक्टिव सबस्ट्रेट्स के ऊपर कोट अप्लाई करने का। एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज जो है वो अप्लाई किया जाता है सबस्ट्रेट पे, यानी कि अगर टैबलेट है, ठीक है, तो ये आपका सबस्ट्रेट हुआ तो इसके ऊपर जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज यानी कि जो प्लस माइनस के जो चार्जेस होते हैं तो उस तरह से इसमें ईजिली अप्लाई किए जा सकते हैं। coating मटेरियल में कंडक्टिव आयनिक स्पीसीज होता है जिसका ऑपोजिट चार्ज होता है। सपोज करिए कि ये सबस्ट्रेट हो गया, यानी कि आपका टैबलेट जो है वो सबस्ट्रेट हो गया और इसके ऊपर सॉल्यूशन की coating की जा रही है, तो ये जो सॉल्यूशन है इसमें आपका आयनिक स्पीसीज होगा जो कि जिसका चार्ज होगा या तो सपोज करिए पॉजिटिव, तो ये जो टैबलेट है इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, तो इस सॉल्यूशन को इसके ऊपर जो है वो कोट किया जाता है ताकि ये प्लस माइनस जो है वो कंबाइन करके आपका एक लेयर फॉर्म कर सकें। जो कंप्लीट और यूनिफॉर्म coating होती है कॉर्नर्स की, आ, आ, वो प्रॉपर तरीके से इस मेथड में अचीव किया जा सकता है। नेक्स्ट है डिप coating. डिप coating में बेसिकली टैबलेट कोर्स को डिप कर दिया जाता है जो भी coating लिक्विड होता है उसमें, और फिर उस वेट टैबलेट्स को ड्राई किया जाता है एक कन्वेंशनल मैनर में coating पैंस में, और अल्टरनेट फिर उसके बाद फिर से डिप किया जाता है, फिर ड्राई किया जाता है, और इस प्रोसेस को तब तक किया जाता है जब तक कि उसमें प्रॉपर coating ना हो जाए। तो बेसिक डिसएडवांटेज है डिप प्रोसेस का कि इसके में स्पीड नहीं होती, वर्सैटिलिटी नहीं होती और रिलायबिलिटी नहीं होती, आ, मतलब कि परफेक्ट टैबलेट coating होगी इस, इसकी कोई गारंटी नहीं होती। नेक्स्ट है आपका वैक्यूम फिल्म coating. ये स्पेसिफिक इसमें जो है specific specially design baffled pan होता है और ये पैन जो है उसमें आ, के उसमें हॉट वाटर जैकेट प्रेजेंट होता है और उसको सील कर दिया जाता है ताकि एक वैक्यूम सिस्टम क्रिएट किया जा सके। फिर टैबलेट्स को इन सील्ड पैन में प्लेस किया जाता है और जो भी एयर प्रेजेंट है उस पैन में उसको निकाल के उसकी जगह पे नाइट्रोजन को फिल कर दिया जाता है ताकि जो भी डिज़ायर्ड वैक्यूम है वो ऑब्टेन हो सके। जो coating सॉल्यूशन है उसके बाद हाइड्रोलिक स्प्रे सिस्टम के थ्रू उसमें अप्लाई किया जाता है। फिर इवोपरेशन किया जाता है पैन ही मतलब पैन को हीट करके, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी आपका हॉट वाटर जैकेट होता है तो उसमें फिर हीटिंग करने पे वो हीट होने लगता है और जो वेपर्स है उनको वैक्यूम सिस्टम से रिमूव कर दिया जाता है। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स जो है इसमें इफ़ेक्टिवली यूज़ किए जा सकते हैं इस coating सिस्टम में मिनिमल एनवायरनमेंट मिनिमल एनवायरमेंटल या सेफ्टी कंसर्न के। तो ये था अबाउट आपका फिल्म coating और types of film coating and methods used in coating. तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट करें। Thank you for watching.